इस पुराण में राजा कहे जुगचार, वचन जो है व्यास के ताको करो विचार। अठारह पुराणों में भविष्य पुराण की चर्चा आती है, लेकिन ये चीज़ ध्यान रखना चाहिए, पुराणों में हमेशा परिवर्तन होता रहता है। पुराण किसको कहते हैं? ऐतिहासिक घटनाक्रम। राजा महाराजाओं के इतिहास है और व्यासी के नाम से अठारह पुराण बनाए हुए कहे जाते हैं। लेकिन सच्चाई यह है कि व्यास एक उपाधि है। इतिहास में कई घटनाएँ मिलती हैं आपको। आपने जनक का इतिहास सुना होगा। सीता के पिताजी हैं राजा जनक, और जनक के पास सुखदेव जी भी जाते हैं। तो सीता जी जिस समय थी और सुखदेव जी जिस समय थे, दोनों के बीच में 16 लाख वर्ष का अंतर होता है। तो क्या जनक की उम्र 16 साल हो गई? ये तो कोई भी नहीं मानेगा। सिंहासन पर बैठा हुआ व्यक्ति 16 लाख साल तक ज़िंदा रह जाए, कभी भी संभव नहीं है। का अर्थ क्या है? जनक एक उपाधि है। जिसे आज भी देखिए, आज से लगभग 2200 वर्ष पहले शंकराचार्य हुए थे। शंकराचार्य की गादी पर आज भी जो बैठता है, वो शंकराचार्य ही कहलाता है। आदि शंकराचार्य के सिंहासन पर बैठने वाला व्यक्ति शंकराचार्य कहलाता है। उसी तरह मिथिला राज्य में जितने भी राजा हुए, सबको जनक कहा जाता था। विश्वामित्र उपाधि है, वशिष्ठ उपाधि है। आपने सुना होगा, विश्वामित्र या वशिष्ठ हरिश्चंद्र के समय में भी है और मर्यादा पुरुषोत्तम राम के समय में भी। दोनों में कई पीढ़ियाँ बीत जाती है। इसमें चारों युगों के राजाओं का वर्णन है। इस पहले प्रकरण में विशेष रूप से यह बात दर्शाई गई है कि जब औरंगज़ेब का राज्य होगा, तब विजया अभिनंद Budhha Nishkalank Swaroop का प्रकटन होगा। और इसके बीच में चारों युगों के राजाओं का वृतांत दिया गया है। राजा किसको कहते हैं? राजा का अर्थ होता है विशिष्ट। राजा यानी प्रकाशमान, जो अपनी विशिष्टता से प्रकाशित हो रहा हो उसको राजा कहते हैं।
सामान्यतः जनभाषा में राजा किसको कहते हैं? जिसके सिर पर सोने का मुकुट हो, सेना हो, उसकी सभा लगती हो, सभी मनुष्यों का वो स्वामी कहलाता हो, उस सामान्य रूप में उसको राजा कहते हैं। लेकिन आपने देखा होगा, अन्न का भी राजा होता है, चना फल का राजा होता है, वृक्षों का कोई राजा होता है, पक्षियों का राजा होता है। उसी तरह से यहाँ जो राजाओं की गणना की गई है, उसका अर्थ केवल राजा नहीं समझना चाहिए। इसमें कहीं देवताओं का नाम लिया गया है, कहीं ऋषि मुनियों का नाम लिया गया है, कहीं असुरों का नाम लिया गया है। ब्रह्मा जी किसके राजा थे? ब्रह्मा तो सृष्टि के प्रारंभ में हुए थे। ब्रह्मा जी कोई राजा नहीं है। इंद्र तो देवताओं के राजा हैं। और जो राजाओं का जो गणना काल है, वो खिचड़ी है। हमें चौपाई में जो राजाओं के नाम आए हैं, उसका भावार्थ लेना होगा, शब्दार्थ लेंगे तो भटक जाएँगे। जैसे चौदह मनवंतर होते हैं, एक कल्प में चौदह मनवंतर होते हैं। पहला मनवंतर है स्वयंभू मनवंतर। आज जो मनवंतर चल रहा है, वह वैवस्वत मनवंतर कहलाता है। ये जो राजाओं की जो गणना दी गई है, कुछ स्वयंभू मनवंतर के राजाओं की गणना है और कुछ इस मनवंतर के राजाओं की गणना है। इस अट्ठाईसवें कलयुग में, अट्ठाईसवां कलयुग, अट्ठाईसवां त्रेता, अट्ठाईसवां सतयुग और अट्ठाईसवें द्वापर में जितने राजा आए हैं, उनका मुख्य मुख्य जो व्यक्तित्व हुए हैं, उनका नाम लिया गया है। लेकिन आप देखेंगे ध्रुव और प्रहलाद की जो ध्रुव और उत्तानपाद जो उनके पिता हैं, उनकी जो कहानी है स्वयंभू मनवंतर की है, इस मनवंतर की नहीं। इस मनवंतर में तो 12 करोड़ साल से अधिक बीत चुके हैं। ये जो मनवंतर चल रहा है, पहले मनवंतर से लेकर अब तक एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ पंद्रह वर्ष हो चुके हैं। तैतालीस लाख बीस हजार वर्षों की चतुर्युगी होती है। कलयुग, सत, कलयुग, द्वापर, त्रेता और सतयुग, ये चार युग होते हैं। इसकी व्याख्या क्या है? कले सयानो भवत, ऋग्वेद के ऐतरेय ब्राह्मण में कल चारों युगों की व्याख्या है। कले सयानो भवति संजिहान तो द्वापर उत्तिष्ठ भवति त्रेता धावमान कृतयुगम। जब मनुष्य अज्ञानता की नींद में सो रहा होता है तो क्या है? कलयुग। उठ करके बैठ जाता है तो है द्वापर, खड़ा हो जाता है तो है त्रेता, और जब सत्य की तरफ चल पड़ता है तो उसको कहते हैं सतयुग।
चारों युगों में अलग अलग प्रवृत्ति होती है। सतयुग में सत्य, तप, ज्ञान, धर्म के चारों चरण दृढ़ता से खड़े होते हैं। त्रेता में सत्य हट गया होता है, तप, ज्ञान और कर्म रहता है। द्वापर में धर्म केवल दो चरणों पर आश्रित रहता है और कलयुग में केवल कर्म, न सत्य होता है, न तप होता है, न ज्ञान होता है। चारों युगों में जो मुख्य मुख्य व्यक्ति हुए, उनका इस, उनको इस प्रकरण में वर्णित किया गया है। लेकिन नाम में भी एक चीज़ ध्यान में रखनी होगी आपको। एक होती है वंशावली और एक होती है नामावली। वंशावली और नामावली में अंतर है। जैसे मर्यादा पुरुषोत्तम राम त्रेता युग में अवतरित हुए थे। आज तक वह समय 16 लाख वर्ष से अधिक पड़ता है। लेकिन यदि पुराणों में वर्णित नामों को गणना करेंगे तो महाभारत से 325 वर्ष पूर्व उनका जन्म सिद्ध होता है। विदेशी इतिहासकारों ने इसी आधार पर घोषित कर दिया है कि रामायण आज से छः छह हज़ार वर्ष पहले हुई थी, जबकि रामायण का घटनाक्रम 16 लाख वर्ष पहले से। उन्होंने वंशावली और नामावली को समझा नहीं। नामावली का अर्थ क्या होता है? जो मुख्य मुख्य व्यक्ति हैं, उनके नाम गणना कर दिए गए। एक लाख साल पहले का, एक सा, एक लाख साल के बाद का, जो विशिष्ट व्यक्ति हुआ, केवल उसका नाम लिया गया। वंश परंपरा से मतलब नहीं है। कहीं कहीं चारों युगों के राजाओं के नाम में वंश परंपरा भी दे दी गई है, लेकिन वह यथार्थ नहीं है। जैसे दशरथ के बाद मर्यादा पुरुषोत्तम राम का नाम लिख दिया गया, लव कुश का नाम आ गया, लेकिन सारे नाम आगे पीछे हैं। अभी तक के इस प्रसंग में जो भी नाम आए हैं उसको हमें सूक्ष्म दृष्टि से देखना होगा, तभी बात समझ में आएगी। लालदास जी को अभिप्रेत है केवल यह दर्शाना कि जब औरंगज़ेब का समय होगा, उस समय ही विजयाभिनंद Budhha Nishkalank Swaroop का प्रकटन होगा। महितले मलिच्छा नाम यदा राजवंशः प्रवर्तते, विक्रमस्य गते अब्दे सप्तदश अष्टत्रिकम यदा, तदा अयम सच्चिदानंदो अक्षरात् परतः पर भारते च इंदिरायाम स बुद्ध आविर्भविष्यत्। यह भविष्योत्तर पुराण में बात लिखी थी। विक्रम संवत सत्रह सौ अड़तीस का जब समय होगा, उस समय भारतवर्ष में औरंगज़ेब का राज्य चल रहा होगा। और जब औरंगज़ेब का राज्य चल रहा होगा, इतना अत्याचार, इतना पाप होगा कि सभी त्राई त्राई करेंगे और सबके कल्याण के लिए परम धाम की आत्माओं को परम धाम का मार्ग दर्शाने के लिए, सारे संसार को अखंड मुक्ति का वरदान देने के लिए स्वयं सच्चिदानंद परब्रह्म का अवतरण होगा, जिसको कहेंगे विजया अभिनंद Budhha Nishkalank स्वरूप। विजय अभिनंद किसको कहते हैं? विजय जिसका अभिनंदन करे वह है विजया अभिनंद। निष्कलंक किसको कहते हैं? जिसमें किसी भी तरह का कलंक न रह जाए, ऐसा कोई भी दाग न रह जाए जिससे कोई उंगली उठा सके।